Hello everyone, welcome back in my channel. Today we are going to study about the new country, our neighbor country, and that is Bangladesh. तो हमारे जो पड़ोसी देश हैं उनमें से एक देश के बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं। उस देश का नाम क्या है? उस देश का नाम आपके सामने लिखा हुआ है और उस देश का नाम है बांग्लादेश। और बांग्लादेश के देखिए यहाँ पे फ्लैग बना हुआ है, झंडा बना है। इसके बारे में हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इंडिपेंडेंट फ्रॉम पाकिस्तान। आपको पता होगा कि जो बांग्लादेश है वो ईस्ट साइड है और ईस्ट में बांग्लादेश अब है, लेकिन पहले इसको पाकिस्तान वाले अपना हिस्सा मानते थे। लेकिन उसके बाद फिर लड़ाई झगड़े हुए और वॉर हुआ और उसके बाद फिर ये आज़ाद हो गया, इंडिपेंडेंट हो गया पाकिस्तान से। कब आज़ाद हो गया? 26 मार्च 1971 में। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, इस अगर बांग्लादेश के बारे में जानना है या अगर नॉलेज रखनी है तो कब इंडिपेंडेंट हुआ है? 26 मार्च 1971 में। और आपके लिए क्वेश्चन तुरंत बन जाता है कि हम लोग का जो, हम लोग का जो इंडिया है वो कब आज़ाद हुआ था, कौन से डेट को, कौन से ईयर में, कौन से मंथ में, तो ये आप कमेंट में बताइएगा। सिंपल है, सबको पता होना चाहिए, लेकिन कुछ लोगों को भी नहीं पता होता, तो कमेंट बताइए। अब उसके बाद ऑफिशियल नेम, बांग्लादेश का जो ऑफिशियल नेम है वो है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ बांग्लादेश। बांग्लादेश तो है, लेकिन अगर ऑफिशियल नेम देखा जाए तो उसका है people's republic of Bangladesh. Now capital, what is the capital of Bangladesh? Dhaka. Dhaka is the capital of Bangladesh and the currency is taka. Taka is the currency of Bangladesh. Taka, टका को तो मतलब करेंसी इसकी क्या है? टका। बड़े आराम से याद हो जाएगा, ढाका, ढाका, टका, ढाका, टका। तो कैपिटल है ढाका और करेंसी है टका। तो इसी तरह से हमारे जो इंडिया है उसका कैपिटल क्या है और उसकी करेंसी क्या है, ये भी आप बताइए। और उसके बाद एरिया, एरिया देखिए बांग्लादेश का कितनी दूर में फैला हुआ है, तो one lakh forty eight thousand four hundred sixty square kilometre में पूरा बांग्लादेश फैला हुआ है। इसकी पॉपुलेशन ट्वेंटी थ्री के twenty two, twenty, two thousand twenty two के हिसाब से sixteen point four seven crore है इसकी पॉपुलेशन, जनसंख्या, लोग यहाँ पे इतने लोग रहते हैं। उसके बाद है यहाँ की लैंग्वेज देख लीजिए, यहाँ की लैंग्वेज दो है, एक है बंगाली ऑफिशियली, बंगाली एंड इंग्लिश। यहाँ की दो लैंग्वेज है, बंगाली और इंग्लिश। अब उसके बाद national game, sorry national name, इसका, इसका नेशनल नेम, राष्ट्रीय नाम क्या है? घना प्रज, प्रजातंत्र, घना प्रजातंत्र बांग्लादेश। तो नेशनल नेम हमारे हमारे पड़ोसी देश बांग्लादेश का क्या नाम है? घना प्रजातंत्र बांग्लादेश। उसके बाद आ जाता है नेशनल एंथम। नेशनल एंथम क्या है? अमर सोनार बांग्ला। तो ध्यान रखिएगा कि नेशनल एंथम बांग्लादेश का जो नेशनल, बांग्लादेश का नेशनल एंथम है अमर सोनार बांग्ला। और इसको नेशनल, ये जो नेशनल सॉन्ग है ये कंपोज किया गया था रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। रविंद्रनाथ टैगोर ने नेशनल एंथम बांग्लादेश का भी कंपोज किया था। और साथ ही साथ रविंद्रनाथ टैगोर ही ऐसे एक इंसान है जिन्होंने दो कंट्रीज़ के नेशनल एंथम को कंपोज किया था, लिखा था, गाया था। तो दो कंट्री कौन कौन सी हैं? एक है हमारा बांग, एक है बांग्लादेश और एक है हमारा इंडिया। तो इंडिया और बांग्लादेश के जो नेशनल एंथम है उसको कंपोज किसने किया था? रविंद्रनाथ टैगोर जी ने किया था। Now the turn is national, अब नेशनल रिवर, फ्रूट, ये सारी चीज़ें क्या हैं बांग्लादेश की, ये भी जानना जरूरी है।
तो नेशनल रिवर है जमुना और नेशनल फ्रूट है जैक फ्रूट, जैक फ्रूट मतलब कटहल होता है। नेशनल बर्ड है मैकबी रॉबिन और नेशनल फ्लावर, बांग्लादेश का नेशनल फ्लावर क्या है? Water lily. नेशनल ट्री क्या है? मैंगो ट्री। अच्छा, तो ये बताइए बांग्लादेश का जो नेशनल ट्री वो तो मैंगो ट्री है, तो हमारे इंडिया का नेशनल ट्री क्या है? कमेंट में बताइए। नेशनल एनिमल, नेशनल एनिमल कौन सा है? The royal Bengal tiger. Royal Bengal tiger national animal है कहाँ का? बांग्लादेश का। उसके बाद है स्पोर्ट, स्पोर्ट कौन सा है? कबड्डी। नेशनल स्पोर्ट यहाँ कबड्डी है। हमारे इंडिया का नेशनल स्पोर्ट ज़रा बताइए तो कमेंट बॉक्स में। पॉज करके वीडियो को फटाक से कमेंट लिखिए कि सर ने <laughs> मतलब क्वेश्चन पूछा है कि national sport of India, what is the national sport of India, but the national sport of Bangladesh is kabaddi. अब उसके बाद फादर ऑफ बांग्लादेश देख लेते हैं तो शेख मुजीबुर रहमान, इनको बांग्लादेश का फादर कहा जाता है, राष्ट्रपिता कहा जाता है। जैसे हमारे देश में जो राष्ट्रपिता कहा जाता है वो महात्मा गांधी जी को कहा जाता है, उसी तरह से जो बांग्लादेश के फादर हैं उन किसको कहा जाता है? शेख मुजीबुर रहमान को। ये फर्स्ट प्रेसिडेंट थे बांग्लादेश के, फिर बाद में प्राइम मिनिस्टर भी बने थे और उनका कार्यकाल था 1971 से 1975 तक। और एक चीज़ यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात यह आ जाती है कि जो इंडियन रुपी होता है, Indian rupee, one Indian rupee Bangladeshi टका के 1.14 मतलब वन रुपीज़ वन फोर्टीन पैसे के बराबर होता है। हमारा यहाँ वन इंडियन रुपीज़ वहाँ के बांग्लादेशी टका के वन रुपीज़ फोर्टीन पैसे के बराबर होता है। अब उसके बाद हैं जो अभी इस समय प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं शेख, शेख हसीना। बांग्लादेश की इस समय की प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, ये 2009 से प्राइम मिनिस्टर हैं। तो I hope आपको इतनी सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी बांग्लादेश के बारे में कि वो इंडिपेंडेंट कब हुआ, ऑफिशियल नेम क्या है, area, language, national name, national anthem, population कितनी है, सारे नेशनल, ये सारी चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये यहाँ पे रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में थोड़ा सा हम लोगों ने जान लिया। जनक फादर ऑफ बांग्लादेश किसको कहा जाता है, क्या थे वो और कब से कब तक उनका कार्यकाल था, एक रुपये कितने बांग्लादेशी टका के बराबर होता है, इस समय के प्राइम मिनिस्टर कौन है वहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें आपको एक किसी कंट्री के बारे में, पर्टिकुलर कंट्री के बारे में, ये basic knowledge, this is the basic knowledge, not बहुत डीप नॉलेज नहीं है, बस बेसिक नॉलेज है जो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद अब यहाँ पे भी देख लीजिए, ये फ्लैग है, यहाँ पे देखिए ग्रीन कलर है और रेड कलर है। तो ग्रीन और रेड का क्या मतलब है, यहाँ देखो हमने लिख रखा है कि ग्रीन कलर का मतलब होता है हैप्पीनेस। यहाँ पे जो, जो झंडा है इसका कोई ना कोई रीज़न होगा ना कलर्स का, जैसे हमारा, हमारा जो झंडा है फ्लैग है उसके, उसमें भी थ्री कलर्स होते हैं। अच्छा चलिए आपके लिए यहाँ पे एक और क्वेश्चन बन जाता है कि जो हमारा इंडिया है उसमें भी थ्री कलर्स हैं, हर एक कलर का पर्टिकुलर मीनिंग है। What is the meaning of every colour, her colour का क्या मीनिंग है आप कमेंट में बताइए, हमारे इंडिया का जो फ्लैग है। और इसका देखिए यहाँ पे ग्रीन कलर, ग्रीन कलर मतलब होता है हैप्पीनेस, खुशहाली का है। और जो रेड कलर है, रेड कलर है सेक्रीफाइस, तो सेक्रीफाइस मतलब बलिदान। जब ये लोग आज़ाद हुए थे तो आज़ादी के टाइम पे इन्होंने जितनी लड़ाइयाँ लड़ी थी दुश्मनों से, तो उस, उस सेक्रीफाइस के लिए यहाँ पे झंडे में इन्होंने किस कलर के रखा है, रेड कलर का। और ग्रीन कलर इसलिए है कि खुशहाली के लिए।
अब उसके बाद देख लेते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है लॉन्गेस्ट नेचुरल सी बीच। तो यहाँ की जो सबसे लंबी बीच है वो कौन सी है? कॉक्स बाजार बीच। कॉक्स बाजार बीच, इसको बाजार बीच भी कहते हैं। कॉक्स बाजार बीच है लॉन्गेस्ट नेचुरल सी बीच, जो कि 120 किलोमीटर लंबी है। अगर आप पूरा घूमना चाहें तो लगभग लगभग आपको एक से दो, दो से दो, दो से तीन दिन तो लग ही जाएंगे घूमने में। इतनी बड़ी यहाँ की बीच है। बीच, बीच मतलब होता है समुद्र का किनारा। तो कॉक्स बाजार बीच 120 किलोमीटर फैला हुआ है। अब उसके बाद हम लोग नेबरिंग कंट्री के बारे में देख लेते हैं। कंट्रीज़, नेबरिंग कंट्रीज़ के बारे में देखते हैं। तो हमारी जितनी भी नेबरिंग कंट्रीज़ है ज़रा उसके बारे में फटाफट देख लेते हैं। तो सबसे पहले आ जाता है देखिए अफगानिस्तान, जिसकी कैपिटल है काबुल। ये जो ये देखिए इधर जो हमने लिखा है राइट साइड में, ये क्या है? ये जिस स्टेट से ये कैपिटल्स, ये इस कंट्रीज़ जुड़ी हुई हैं, ये कंट्रीज़ हमारे इंडिया के आसपास हैं और ये कंट्रीज़ जिस जिस स्टेट से जुड़ी हुई हैं, जिस स्टेट से हमारे इंडिया के, उनका नाम लिखा है। जैसे अफगानिस्तान है जिसकी कैपिटल काबुल है, वो जम्मू और कश्मीर पीओ की पार्ट से जुड़ी हुई है, मतलब बाउंड्री शेयर करते हैं। और उसके बाद भूटान, भूटान का जो कैपिटल है वो थिम्पू, थिम्पू जो है, सॉरी यहाँ बांग्लादेश की बात कर लेते हैं पहले। तो बांग्लादेश का जो कैपिटल है वो ढाका, अभी देखा हमने। सबसे इम्पोर्टेंट बात आ जाती है, ये सबसे यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात आती है कि जो बांग्लादेश है वो हमारे इंडिया के कौन-कौन से स्टेट से अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। तो वेस्ट बंगाल, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा और आसाम। कौन-कौन से? वेस्ट बंगाल, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा और आसाम। तो यहाँ पे फाइव स्टेट्स हैं, इनसे बांग्लादेश अपनी अपने बाउंड्रीज को शेयर करता है, मतलब इनकी बांग्लादेश की बाउंड्री और उसके बाद ये सारे स्टेट्स की बाउंड्री जुड़ी हुई है, ये मतलब है कहने का। भूटान, भूटान का कैपिटल है थिम्पू। ये कौन-कौन से स्टेट कौन-कौन से स्टेट के साथ अपनी बाउंड्रीज को शेयर करता है? Arunachal Pradesh, Assam, Sikkim and West Bengal. Now the turn is China. China का भी इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखिए, सारा इंपॉर्टेंट है। चाइना का देखिए बीजिंग, तो चाइना का कैपिटल बीजिंग है। ये कौन कौन से? जम्मू कश्मीर से अपनी बाउंड्री शेयर करता है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश से। तो इतने सारे स्टेट से चाइना अपने बाउंड्री को शेयर करता है, मतलब चाइना की बाउंड्री और ये सारे स्टेट की बाउंड्री जुड़ी हुई है। अब म्यांमार की बात कर लेते हैं। यहाँ पे म्यांमार की बात करते हैं तो इसका कैपिटल का नाम नायपिडा, नायपिडा नाम है, बड़ा अटपटा नाम है, नायपिडा म्यांमार के कैपिटल का नाम है। और ये कौन कौन से स्टेट से शेयर करता है बाउंड्री? ये है अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम एंड नागालैंड। अब उसके बाद नेपाल, नेपाल का कैपिटल है काठमांडू। नेपाल कौन कौन से? सिक्किम, वेस्ट बंगाल, बिहार, यहाँ बिहार लिखा हुआ है, सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस, यहाँ पे बिहार हो जाएगा, बिहार। तो उसके बाद है सिक्किम, वेस्ट बंगाल, बिहार, यूपी एंड उत्तराखंड। तो इन सारे स्टेट से नेपाल भी अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। Now the next one is Pakistan. Pakistan की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। और पाकिस्तान हमारे इंडिया के साथ कौन कौन सी स्टेट के साथ बाउंड्री शेयर करता है? जम्मू कश्मीर, पंजाब, गुजरात और राजस्थान।
<clears throat> अब उसके बाद है श्रीलंका। तो श्रीलंका जो है ये आपको पता है एकदम साउथ में है, इंडिया के साउथ में श्रीलंका है। तो ये सेपरेटेड फ्रॉम इंडिया, इंडिया से सेपरेट होता है, अलग होता है by gulf of gulf of Mannar, gulf of gulf of Mannar से इंडिया से ये सेपरेट हो जाता है। गल्फ ऑफ मन्नार मतलब मन्नार की जो खाड़ी है, मन्नार की खाड़ी श्रीलंका और इंडिया के बीच में उसको कनेक्ट करने का काम करती है। तो वहाँ से ये सेपरेट भी होते हैं, मतलब अलग हो जाते हैं, इंडिया और श्रीलंका अलग होता है। किससे अलग होता है? गल्फ ऑफ मन्नार, मन्नार की खाड़ी से। अच्छा, श्रीलंका की यहाँ पे दो कैपिटल आपको देखने को मिलेंगी। देखने को क्या मिलेंगी? होती ही हैं दो कैपिटल, श्री जयावर्धने वर्धनापुर, जय, श्री जयावर्धनपुर और कोट्टे, श्री जयावर्धनपुर कोट्टे और कोलंबो। यहाँ पे दो स्टेट्स हैं, दो कैपिटल हैं श्रीलंका की, आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद लास्ट वन है मालदीव्स। तो मालदीव्स का इसको मेल, मले, मेल पढ़ते हैं, मले भी कुछ लोग कहते हैं, लेकिन मेल होता है मालदीव्स। तो मालदीव्स क्या होता है? ये साउथ वेस्ट पार्ट है इंडियन ओशियन का, इंडियन ओशियन का ये साउथ वेस्ट पार्ट है, below the Lakshadweep island, Lakshadweep island के नीचे साउथ वेस्ट में ये इंडियन ओशियन का पार्ट है मालदीव्स। तो ये सारे ये सारे नाइबरिंग कंट्रीज थी, एक बार देख लेते हैं। पहले Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, China, Myanmar, Nepal, Pakistan, Sri Lanka, Maldives. One two three four five six seven eight nine. तो ये नाइन कंट्रीज़ के नाइन नेम हैं, कंट्रीज़ के नेम हैं। आइलैंड भी, आइलैंड भी हैं इसमें, कंट्रीज़ भी हैं। तो ये आपको याद होना चाहिए कि कौन-कौन से कंट्रीज़ हैं, कंट्रीज़ है, नाइबरिंग है, नाइबरिंग आइलैंड, नाइबरिंग कंट्रीज़ कौन-कौन से हमारे इंडिया के साथ टच हैं। तो Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, China, Myanmar, Nepal, Pakistan, Sri Lanka and Maldives. तो I hope आपको इतनी सारी बातें क्लियर हो गई होगी। अगर आपने पूरा वीडियो अच्छे से देखा है तो हमने बीच-बीच में क्वेश्चन को पूछा है और उस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिए। और एक और क्वेश्चन आपके लिए कि what is the what is the full form of India, India का फुल फॉर्म क्या है? आपको इंडिया का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में बताना है कि इंडिया का फुल फॉर्म क्या है। और उसके बाद ये भी बताना है कि अभी तो हमारे इंडिया की कैपिटल न्यू दिल्ली है, लेकिन इससे पहले, इससे पहले इंडिया की कैपिटल क्या थी और वो कब से कब तक थी, मतलब कौन से ईयर से लेकर कौन से ईयर तक इंडिया की कैपिटल वो जो, जो आप बताएंगे प्रीवियस न्यू दिल्ली से पहले थी वो कौन सी थी और कब से कब तक थी। तो अब इसी क्वेश्चन के साथ हम वीडियो को करने जा रहे हैं एंड। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो देखिए, वॉच करिए, समझिए, लर्न करिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।